दोस्तों, अगर आप एक ब्लॉगर हैं तो अपनी ब्लॉग पोस्ट में आप इमेजेस को भी ऐड ज़रूर करते होंगे। एक से ज़्यादा इमेजेस भी आप अपनी ब्लॉग पोस्ट में ऐड करते होंगे। ऐसे में आपको इमेज साइज़ का भी खास ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अगर इमेज का साइज़ ज़्यादा होगा तो आपकी ब्लॉग पोस्ट की जो लोडिंग टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा और आपकी साइट सही से रिस्पॉन्स नहीं करेगी। ऐसे में आपके ब्लॉग विजिटर्स को प्रॉब्लम हो सकती है और वो आपकी साइट को जल्दी छोड़ सकते हैं। इसलिए ब्लॉग इमेज साइज़ को रिड्यूस करना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। जितना कम साइज़ आपकी ब्लॉग इमेजेस का होगा उतनी ही जल्दी आपकी साइट फास्ट लोड होगी। इसलिए आपको अपनी ब्लॉग इमेजेस का जो साइज़ है वो रिड्यूस ज़रूर करना चाहिए। ऑनलाइन आपको कई ऐसे टूल्स मिल जाएंगे जिनसे आप अपनी ब्लॉग पोस्ट इमेजेस को काफ़ी लाइट बना सकते हैं, उनका साइज़ रिड्यूस कर सकते हैं। इन्हीं टूल्स में से मैं आपको ऑनलाइन दो ऐसे टूल्स बताने वाला हूं जिनके थ्रू आप अपनी पोस्ट इमेजेस का साइज़ काफ़ी रिड्यूस कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। ऑनलाइन फ्री टूल्स के थ्रू आप अपनी ब्लॉग इमेजेस का साइज़ काफ़ी कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर जो फर्स्ट टूल मैं आपको बताने वाला हूँ, इसके लिए आपको अपने ब्राउज़र में एक लिंक ओपन करना है। आपको यहाँ पर क्रैकन डॉट I ओ की साइट ओपन करनी है। ये एक online free image size converter है जिसके थ्रू आप किसी भी इमेज के साइज़ को काफ़ी घटा सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको ट्राई फ्री वेब इंटरफेस के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर नेक्स्ट इंटरफेस में थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और ड्रैग एंड ड्रॉप के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद इमेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस, जिस फोल्डर में आपने इमेज सेव करके रखी हुई है उसे आपको ओपन करना है और जिस इमेज का साइज़ कम करना है उसे आपको सेलेक्ट करना है और फिर ओपन ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद कुछ ही देर में आपकी सिलेक्टेड इमेज का साइज़ रेड्यूस हो जाएगा, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपकी इमेज का जो ओरिजिनल साइज़ था उसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। क्रैकन साइज़ यानी कि रेड्यूस होने के बाद इस इमेज का साइज़ आप देख सकते हैं और कितना साइज़ आपने सेव किया है उसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। साइज़ रेड्यूस हो जाने के बाद यहाँ पर डाउनलोड फाइल ऑप्शन पर क्लिक करें और फिर इस इमेज को अपने किसी फोल्डर में सेव कर लीजिए। अब जो दूसरा टूल मैं आपको बताने वाला हूँ, इसके लिए आपको यहाँ पर वेब पी कन्वर्टर लिखकर सर्च करना है। इसके बाद जो सर्च रिजल्ट पेज आपके सामने आएगा, यहाँ पर टॉप में ही वेब पी कन्वर्टर के इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपनी इमेज सेलेक्ट करनी है। इसके लिए यहाँ पर सेलेक्ट फाइल ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और फिर फ्रॉम my computer option पर क्लिक करके अपने फोल्डर से अपनी इमेज को सेलेक्ट करना है। जिस इमेज का साइज़ आप रिड्यूस करना चाहते हो उसे आपको सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करते ही आपकी इमेज यहाँ पर ऐड हो जाएगी। इसके सामने आपको कन्वर्ट टू के इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है और इसके बाद जो अलग-अलग फॉर्मेट्स आपके सामने आएंगे इनमें वेब पी फॉर्मेट पर आपको क्लिक करना है। वेब पी फॉर्मेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कन्वर्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद कुछ ही देर में आपकी जेपीजी फॉर्मेट वाली इमेज वेबपी फॉर्मेट वाली इमेज में कन्वर्ट हो जाएगी और आपकी इमेज का साइज़ बहुत ही ज़्यादा रेड्यूस हो जाएगा। वेबपी एक मॉडर्न इमेज फॉर्मेट है जो आपकी इमेजेस को सुपीरियर लॉसलेस और लॉसी कंप्रेशन प्रोवाइड करता है, जिससे आपकी इमेजेस का साइज़ काफ़ी स्मॉलर हो जाता है। अब यहाँ पर डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक करके इस स्मॉलर साइज़ वाली इमेज को अपने फोल्डर में डाउनलोड कर लीजिए। इस तरह से गाइज आप अपनी ब्लॉग पोस्ट में यूज़ होने वाली हर एक इमेज को कंप्रेस कर सकते हैं, उसका साइज़ रिड्यूस कर सकते हैं और अपनी वेबसाइट को फास्ट लोडिंग बना सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।